तो दोस्तो आज के इस वीडियो में हम लोग compare करने वाले हैं Realme Watch 2 को Realme Watch के साथ आज राइट सेरे, what's up everybody, this is Ajay Shinde, back into the game with new video तो दोस्तो आज के इस वीडियो में हम लोग compare करने वाले है Realme Watch 2 को Realme Watch के साथ क्योंकि दोस्तो आपको पता है Realme Watch 2 जो है, वो successor होने वाली है Realme Watch की तो दोस्तो अभी देखते हैं कि इसमें कुछ से नए features add किये हैं So without wasting time, let's get started दोस्तो बात करते हैं display की, तो दोस्तो Realme Watch में आपको 1.4 inch का display देखने को मिल रहा था जिसका pixel resolution था 320 into 320 का वही दोस्तो Realme Watch 2 में भी आपको 1.4 inch का display देखने को मिल रहा है, जिसका pixel resolution भी 320 into 320 का है और दोस्तो इसकी pixel density है, 323 pixel per inch बात करते हैं, हेल features की, तो दोस्तो Realme Watch में आपको heart rate monitoring का support मिल रहा था SPO2 monitoring मतलब दोस्तो blood oxygen level monitoring का भी support मिल रहा था और दोस्तो उसी के साथ साथ clip monitoring का भी support मिल रहा था लेकिन दोस्तो Realme Watch 2 में आपको heart rate monitoring का support मिल रहा है SPO2 monitoring का support मिल रहा है, clip monitoring का भी support मिल रहा है और दोस्तो इसी के साथ साथ यहाँ पे आपको breathe mode का भी support मिलने वाला है दोस्तो बात करते हैं sports mode की तो दोस्तो real me watch में आपको 14 sports mode जो है वो देखने को मिल रहे थे outdoor run, walk, indoor run, strength training, outdoor cycle, football, aerobic ability, basketball, table tennis, badminton, indoor cycle, elliptical, yoga, cricket जैसे sports mode आपको real me watch में देखने को मिल रहे थे वही दोस्तो real me watch 2 में आपको 90 sports mode जो है वो देखने को मिलेंगे लेकिन दोस्तो built-in यहाँ पे आपको 16 sports mode ही देखने को मिल रहे है boxing, rowing machine, golf, strength training, indoor cycling, hiking, indoor run, yoga, elliptical, outdoor cycle, dance, tennis, outdoor run, free training, table tennis, basketball जैसे sports mode यहाँ पे आपको real me watch 2 में देखने को मिल रहे है और दोस्तो बाकी के जो sports mode है वो वाया OTA update आपको मिल जाएंगे दोस्तो बात करते हैं other features की तो दोस्तो दोनों ही जो devices है मतलब real me watch और real me watch 2 उसमें आपको bluetooth version 5.0 का support मिलने वाला है और दोस्तो दोनों ही जो devices है उसमें आप music और camera कंट्रोल कर सकते हो जी हाँ दोस्तो आप real me watch में भी music और camera कंट्रोल कर सकते थे और दोस्तो real me watch 2 में भी आप music और camera कंट्रोल कर सकते हो और उसी के सदसद दोस्तों यहाँ पे आप दोनों ही डिवाइसे से आप जो है वा आपकी smart AIOT products भी control कर सकते हो जी हाँ दोस्तों आप Realme Watch से भी control कर सकते हो AIOT products और Realme Watch 2 से भी यहाँ पे आप control कर सकते हो AIOT products बात करते हैं water resistance की तो यहाँ पे भी दोनों ही जो devices है वो IP68 water resistant होने वाले realme watch भी और realme watch 2 भी यहाँ पे IP68 rated water resistant है दोस्तो अभी बात करते हैं battery की तो दोस्तो realme watch में आपको 160 mAh की battery देखने को मिल रहे थी जो कि आपको 7-9 days तक last होने वाली थी लेकिन दोस्तो अगर बात करें realme watch 2 की battery की तो दोस्तो यहाँ पे आपको 315 mAh की huge battery मिलने वाली है जो कि आपको last होने वाली है 20 days तक तो दोस्तो यह थी overall comparison realme watch की realme watch 2 के साथ दोस्तो मैं आपको simple words में बता दू तो दोस्तो यहाँ पे आपको screen size से मिलने वाली है लेकिन दोस्तो यहाँ पे आपको health feature में breathe mode मिलने वाला है sports mode जो है वो यहाँ पे काफी जादा आपको मिलने वाले है और उसे के साथ साथ दोस्तो यहाँ पे battery को भी बहुत जादा improve कर दिया है तो दोस्तो क्या आप real me watch 2 लेना पसंद करोगे और क्यों लेना पसंद करोगे यह आप मुझे comment में जरूर बता सकते हो और अगर नहीं भी लेना चाते तो आप real me watch के उपर stick क्यों है वो भी आप मुझे comment में जरूर बताना तो बस दोस्तों यहीत आज के वीडियो में आयों पापको वीडियो पसंद आया होगा पसंद आया होगा तो लाइक करो चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब करो तो देन बाबा दीस इस अजय शिंदे ओर एन आओ